जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर, जहां हम बात करते हैं आपके बारे में, आपके जीवन से जुड़ी समस्याओं के बारे में, चाहे मामला दिल का हो या घर गृहस्थी का, किसी से शादी करनी हो या किसी से शादी तुड़वानी हो या खुद के टूटते हुए रिश्तों को बचाना हो, हम आपकी हर समस्या का उचित हल देते हैं। दोस्तों, आज जो उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ यह एक वशीकरण विधि है जिसको तंत्र शास्त्र में बहुत ही प्रचंड माना गया है। दोस्तों, हमारी नाभि वो आधार है जिसे कि हम अपने जन्म के पहले से ही खुद को अपनी माता से जोड़ते हैं। इसके द्वारा ही हम अपना आहार और पोषण लेते हैं। इतना ही नहीं, नाभि के माध्यम से ही हम अपनी माँ द्वारा सोची गई बातों को और ज्ञान को अर्जित करते हैं। देखा जाए तो एक व्यक्ति का पूरा अस्तित्व ही इस पर टिका है, लेकिन देखिए ना दोस्तों, इस विषय पर कभी किसी ने ध्यान ही नहीं दिया। और ऐसा नहीं है कि नाभि की महत्ता जन्म के बाद कम हो जाती है, बल्कि हमारी नाभि में इतनी ऊर्जा विद्यमान है कि हम अपने संपूर्ण जीवन को बदल सकते हैं। दोस्तों, हम में से बहुत से लोग हैं जो किसी कार्य में बार-बार असफल हो जाते हैं और उनके लिए सफलता पाना जैसे एक सपना सा हो जाता है। तो हफ्ते में दो बार अपनी नाभि को साफ करके रिजल्ट देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, यदि आप मंगलवार और शनिवार को कच्चे दूध से अपनी नाभि को साफ करते हैं तो सफलता आपसे ज्यादा दिन दूर नहीं रह पाएगी। दोस्तों, नाभि का बहुत ही जबरदस्त प्रभाव होता है हमारे जीवन में। यहाँ तक कि हमारा मूलाधार चक्र भी नाभि से ही जुड़ा होता है, जिससे हमारी इंद्रियां जागृत होती हैं और साथ ही साथ हमारा ज्ञान जागृत होता है। यहाँ तक कि हमारे जीवन में तेजी आ जाती है। और दोस्तों, आज का जो उपाय मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो भी नाभि से ही जुड़ा हुआ है। तो जरा सोचिए, क्या इससे आसान कोई टोटका हो सकता है? और जैसे कि आप अब नाभि का महत्व भी जान चुके हैं, तो आप समझ ही सकते हैं कि ये कितना प्रचंड प्रभाव डाल सकती है हमारे जीवन पर। और हमें उपाय के लिए कुछ खास नहीं करना, केवल अपनी नाभि पर अंगूठा रखकर अपनी इंद्रियों को जागृत करना है। इस तरह से आप अपनी नाभि पर अंगूठा रखकर अपनी इंद्रियों को जागृत कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, हमारे मूलाधार से जुड़ी नाभि को सिर्फ छूने मात्र से हम दुनिया के किसी भी व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं और उससे अपनी हर बात मनवा सकते हैं, अपना मनचाहा हर कार्य करवा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, विस्तार से बताती हूँ आज की वशीकरण की विधि।
दोस्तों, शनिवार रात्रि के समय आपको सोने से पहले इस विधि को करना है और सबसे अच्छी बात यह है कि आपको इसे अपने बिस्तर पे लेटे-लेटे ही करना है। तो बस आपको अपना नॉर्मल सा रूटीन फॉलो करना है और बेड पर चली जाना है। लेटने के बाद आपको उस व्यक्ति का ध्यान करना है जिसको आप वश में करना चाहते हैं और उसका ध्यान करते करते आपने सीधे हाथ के अंगूठे को अपनी नाभि पर रखना है और एक मंत्र का जाप करना है। ये मंत्र एक सिद्ध मंत्र है जिसका आपको बिल्कुल सही तरीके से और एकदम स्पष्ट उच्चारण करना है। ये मंत्र है ओम नमः वशम कुरु कुरु स्वाहा। 21 बार जाप करने के बाद आपको अपना अंगूठा नाभि से हटा लेना है और सो जाना है। एक और महत्वपूर्ण बात दोस्तों, यह विधि करते वक्त आपने हाथ में कोई भी धातु या पत्थर पहना हुआ है तो उसे उतार देना है। यदि कलाई पर मौली का धागा बांधा हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं, बस इतनी सी बात को आपको ध्यान रखना है। अगर दोस्तों किसी भी कारणवश यह विधि आपको समझ नहीं आई तो आप स्वयं इसको करने में असमर्थ हो, आप यह उपाय स्वयं नहीं कर पा रहे हैं, तो दोस्तों आप हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर eight two three nine nine seven zero seven eight four पर शास्त्री जी से फ़ोन या फिर व्हाट्सएप पर बात कर सकते हैं। आपकी स्क्रीन पर दिखाया जा रहा नंबर शास्त्री जी का है, जिनसे आप बात करके अपने जीवन की समस्याओं को दूर कर सकते हैं। फिलहाल आपसे चाहती हूँ इजाज़त, अगली बार फिर हाजिर होंगी एक नई वशीकरण विधि के साथ। तब तक के लिए जय माता दी।